Hello everyone, welcome to Adda247 school. मैं राजेंद्र सांखला। इस सेशन में हम कक्षा 11 आरोह भाग फर्स्ट के अध्याय संख्या 9, जिसके लेखक जवाहरलाल नेहरू, इन्होंने हमारी पाठ्य पुस्तक में हिंदुस्तानी कहानी का जो पांचवा अध्याय लिया हुआ है, जिसका नाम है bharat mata. ठीक है, bharat mata माता जो अध्याय है उससे संबंधित जितने भी अभ्यास प्रश्न हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो इस सेशन में बच्चों हम लोग क्या देखने वाले हैं, अर्थात क्या पढ़ने वाले हैं, bharat mata जो अध्याय है हिंदुस्तानी कहानी का पांचवा अध्याय है, उसमें जितने भी अभ्यास प्रश्न हैं उन सभी के बारे में चर्चा करेंगे। अब ये चीज़ आप लोगों को समझ में कैसे आएगी कि हमें सर कैसे याद होंगे? यदि बच्चों आप लोगों को जो मूल अध्याय मूल पाठ है bharat mata, यदि आप लोगों को जब मैंने पढ़ाया है आपको अच्छे समझ में आ गया हो तो कोई दिक्कत नहीं आएगी यहाँ पर, और उम्मीद करता हूँ ये आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा, क्योंकि bharat mata लिखने वाले कौन हैं? जवाहरलाल नेहरू, जो बच्चों में किस नाम से? चाचा नेहरू के नाम से प्रसिद्ध है। किस नाम से? चाचा नेहरू के नाम से प्रसिद्ध है। ठीक है, और इससे पहले हमने जवाहरलाल नेहरू जी का जीवन परिचय और bharat mata जो इन्होंने पाठ लिखा है उसका सारांश हमने पढ़ा। तो यदि दोनों वीडियो फर्स्ट और सेकंड ये दोनों समझ में आ गई बच्चों आप लोगों को बहुत अच्छे से, तो जो इस सेशन में हम अभ्यास प्रश्नों के बारे में चर्चा करने वाले हैं वो आप लोगों को बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा। क्योंकि जैसे ही मैं प्रश्न कहूँ कि बेटा पहला प्रश्न है तो आपका आंसर आपके दिमाग में आ जाना चाहिए। और यह सब हमें कहाँ पढ़ने को मिलता है? हमारी पाठ्य पुस्तक का नाम है Aaroh भाग फर्स्ट। यदि यहाँ नहीं दिख रहा तो यहाँ दे, ध्यान दें बच्चों, कक्षा 11, पुस्तक का नाम Aaroh भाग फर्स्ट, अध्याय संख्या 9 और जिनके लेखक का नाम क्या है? जवाहरलाल नेहरू। यदि आप लोग से पूछ ले कि bharat mata नामक जो हमारी Aaroh भाग फर्स्ट में जो अध्याय है उसके लेखक कौन है, तो बच्चों ध्यान रखना कौन है? जवाहरलाल नेहरू। तो bharat mata अध्याय से संबंधित जितने अभ्यास प्रश्न है उनके बारे में चर्चा करने वाले। तो इसके लेखक कौन है? जवाहरलाल नेहरू, जिन्हें चाचा नेहरू के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। अब हम इस सेशन में जो पढ़ने वाले बच्चों ध्यान दें, bharat mata संबंधी अभ्यास प्रश्नों की चर्चा कर रहे हैं। तो पहला ही प्रश्न आपके सामने उपस्थित हो चुका है, जल्दी से इसका आंसर कोशिश करो अपने दिमाग में लाने की कि भारत की चर्चा नेहरू जी कब और किससे करते थे। यानी भारत की चर्चा नेहरू जी कब और किससे करते थे, सोचो और फिर जल्दी से मुझे इसका आंसर बताओ, फिर मैं बता दे रहा हूं इसका आंसर। देखो, मैंने पूरा जो अध्याय है bharat mata, जो हिंदुस्तानी कहानी का पांचवा अध्याय, मैंने बहुत अच्छे समझाया था, बहुत छोटा संक्षिप्त रूप में यहाँ लिखा हुआ है उसके बारे में। तो bharat mata की जय, याद है क्या? यदि याद आ गया होगा तो हमें याद आ गया होगा कि भारत की चर्चा नेहरू जी कब और किससे करते थे, याद है क्या? नेहरू जी ने कहा था कि कभी, स्टार्ट यहीं से होता है, नेहरू जी ने कहा था कभी कभी मैं एक जलसे से जब दूसरे जलसे में जाता था, एक जलसे से मैं जब दूसरे जलसे में जाता था तो मैं किसानों से या भारत के लोगों से मैं केवल bharat mata के बात, bharat mata या भारत की ही बात करता था। और क्या बात करता था मैं कि मेरा जो हिंदुस्तान है, मेरा जो भारत है, बहुत सारे टुकड़ों में बटा होने के कारण भी क्या है, वो आज भी एक है और पहले भी एक है था। इस प्रकार चर्चा वो करते हैं। तो देख लो, जवाहरलाल नेहरू जी देश के विभिन्न जगहों में होने वाले एक जलसे से दूसरे जलसे में जाते थे। जलसा यानी कि जो भी, क्योंकि ये समाजवाद पर ज़्यादा प्रभाव इन्होंने, इनके विचारों का प्रभाव पड़ा है, तो समाजवाद जितना गहरा होता गया था, इनकी आ, जब ये वकालत करें तो वकालत पढ़ाई छोड़ करके गांधी जी के विचारों से प्रभावित होकर के ये आ गए थे। और उन्नीस सौ उनतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो लाहौर में अधिवेशन होता है, उनके अध्यक्ष भी बनाए जाते हैं। तो इनका प्रभाव किस किस ओर पड़ा? समाजवाद की और ज़्यादा पड़ा। तो जलसा होता है आंदोलन या कहीं पर भी कोई सामाजिक जैसे कहते हैं ना कि यहाँ यहाँ आ जाइए, हम लोग कुछ लोगों में परिवर्तन लाने के लिए कुछ सुझाव यहाँ देंगे तो आप भी आइए अध्यक्ष के रूप में या कैसे भी। तो जब वो एक जलसे से दूसरे जलसे में जाते थे तो वहाँ वे किसानों के सामने हिंदुस्तान या भारत की चर्चा अवश्य करते थे। यानी कि कहा गया है भारत शब्द जो है वह एक संस्कृत भाषा का शब्द है जो संस्थापक, जो अपनी ही जाति की परंपरागत संस्था के नाम से उपजा है। तो वो किसकी बात करते हैं? हिंदुस्तान या भारत की चर्चा अवश्य करते हैं उन जलसों में। उन्हें लगता था कि किसानों को पूरे हिंदुस्तान के बारे में बहुत कम जानकारी है, यानी उनको लगता था किसानों को या लोगों को कि इनको पूरे हिंदुस्तान के बारे में बहुत कम क्या है, जानकारी है। वे उन्हें बताते थे कि भारत संस्कृत भाषा का शब्द है। तो भारत किस भाषा का संस्कृत है? संस्कृत भाषा का। और आपको पता होना चाहिए प्राचीनतम भाषा ही संस्कृत थी। सबसे पहले प्राचीन भाषा संस्कृत आती है और संस्कृत को भी दो भागों में बांटा गया बच्चों, लौकिक संस्कृत और वैदिक संस्कृत। उसके बाद में आती है संस्कृत के बाद में पाली, फिर आती है प्राकृत, फिर आती है अपभ्रंश, फिर आती है शौरसेनी अपभ्रंश, फिर आती है हमारी हिंदी। तो ऐसा नहीं है कि डायरेक्ट हमारी हिंदी भाषा आ गई थी। तो ध्यान रखना, जो भारत शब्द है वह संस्कृत भाषा का शब्द है और इस जाति के परंपरागत संस्था के नाम से निकला हुआ है। कौन? भारत जो शब्द है। और यह भी बताते हैं कि हिंदुस्तान अर्थात भारत किस तरह देश का एक हिस्सा दूसरे हिस्से से जुदा होते हुए भी क्या है, एक है, अर्थात अनेकता में एकता। यानी कि भारतीय संविधान की सर्वप्रमुख विशेषता क्या है? अनेकता में एकता। यानी कि मेरा जो देश है वह छोटे-छोटे टुकड़ों में, यानी मेरे देश में बहुत से जाति धर्मों के लोग होते हैं, लेकिन फिर भी अलग अलग भागों में बटा होने के कारण वो क्या है, एकजुट है। सभी के लिए क्या है, एक ही नियम है, एक ही क्या है, कानून है, किसी के लिए अलग अलग कानून नहीं है यहाँ पर। इसलिए कहा जाता है कि मेरा देश का एक हिस्सा दूसरे हिस्से से जुदा होते हुए भी, अलग होते हुए भी क्या है, एक है, अर्थात अनेकता में एकता। साथ ही वो स्वराज्य शब्द का भी जिक्र करते थे। और स्वराज्य एक व्यक्ति के भले के लिए नहीं था, सभी व्यक्तियों के भले के लिए की बात मैं करता था। तो जवाहरलाल नेहरू जी जब एक जलसे से दूसरे जलसे में जाते तो वहां प्रत्येक जलसे में किसानों से भारत के भारत के संबंध में या भारत या हिंदुस्तान के बारे में अवश्य चर्चा करते थे। और उनको ऐसा लगता था कि जो ये किसान लोग हैं, ये जो जो ना समझ लोग लगते हैं उनको थोड़ा सा कि वो पूरे हिंदुस्तान के बारे में नहीं जानते हैं, तो वो बताते थे कि भारत जो है वह संस्कृत का एक शब्द है जो पारंपरिक पारंपरिक संस्थापक के नाम से निकला है या उपजा है। और साथ में ये स्वराज्य शब्द की भी कभी बार बार कभी कभी जिक्र किया करते थे। और बार बार वो करते क्या थे, bharat mata इन भारत को याद करके कहते थे कि यहाँ जितने भी लोग रहते हैं वो सब अलग अलग होते हुए भी, अलग अलग भागों में बटे हुए होते भी हिंदुस्तान को एक बना रखा है, अर्थात अनेकता में एकता का भाव यहाँ मौजूद दिखाई देता है मुझे। तो ये शब्द, ये सब बातें उनसे किया करते थे। सेकंड पर्सन है, आंसर दो बेटा जल्दी से। नेहरू जी भारत के सभी किसानों से कौन सा प्रश्न बार बार करते? यानी जब नेहरू जी एक जलसे से दूसरे जलसे में जाते थे तो वे कौन सा प्रश्न बार बार किसानों के साथ में किया करते थे? तो थोड़ा सा जोर लगाओ दिमाग पर और सोचो कि कौन सा प्रश्न वो बार बार पूछते थे। जल्दी से बताओ मुझे, फिर मैं बता रहा हूं इसका आंसर क्या है, फटाफट बता दीजिएगा। याद है क्या? आया होगा कुछ याद? याद है मैंने बताया था कि जब भी जवाहरलाल नेहरू जी किसी जलसे में जाते थे तो लोग उनका स्वागत करते किस प्रकार थे, किस प्रकार से करते, किन शब्दों से, किन नारों से करते थे कि bharat mata की जय, bharat mata की जय। तो वो बार बार कहते थे bharat mata के नारा क्यों लगाते हैं, bharat mata का मतलब क्या है, ठीक है। तो यह प्रश्न जो नारा था ना bharat mata की जय, यह प्रश्न उनसे बार बार पूछते थे किसानों से। नेहरू जी जब किसी जलसे में पहुंचते थे तो उनका स्वागत bharat mata की जय के नारे के साथ होता, तो वे भारत के सभी किसानों से bharat mata की जय के नारे के बारे में प्रश्न विषय में, यानी प्रश्न के विषय में, प्रश्न के विषय में प्रश्न बार बार किया करते थे।
प्रश्न बार बार किया करते थे। वे उनसे पूछते थे कि किसान जिस bharat mata की जय करते हैं वह कौन है? तो एक दिन एक हट्टे खट्टे किसान ने जाट हट्टे खट्टे किसान जाट ने जवाब दिया कि bharat mata का मतलब धरती माता से है। तो कौन सा प्रश्न बार बार करते हैं? bharat mata की जय नारे के विषय में जो प्रश्न था, यानी bharat mata की जय जैसा प्रश्न वो बार बार किया करते। क्यों? क्योंकि जब वो कहीं पर भी जाते किसी जलसे में भाग लेने के लिए तो लोग उनका स्वागत जोर शोर से करते कि bharat mata की जय। क्योंकि ये भारत को बनाने के लिए जब उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत स्वतंत्र हुआ था, तब से ये नया भारत बनाने के निर्माण करने के विषय में लग गए थे कि मुझे एक नया भारत का निर्माण करना है। तो महात्मा गांधी के विचारों का तो प्रभाव था इनके साथ में, क्योंकि उनके प्रभाव से तो इन्होंने पढ़ाई छोड़ करके यहाँ आ गए थे और समाजवाद का प्रभाव ज़्यादा पड़ा ही है। तो पहले स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन है? चाचा नेहरू जी, जिनका नाम क्या है? जवाहरलाल नेहरू जी। तो बार बार कौन सा प्रश्न करते थे बच्चों? bharat mata की जय किनारे के विषय में जो प्रश्न बनता था वो प्रश्न बार बार पूछते। जब बार बार पूछते थे, एक दिन अट्ठा कट्ठा जाट किसान मिल गया, उन्हें कहा कि bharat mata का मतलब क्या है? धरती माता है। क्या है? धरती माता है। नेहरू जी फिर उनसे प्रश्न करते कि कौन सी धरती माता? वे अपने गांव की धरती की बात कर रहे हैं या तुम्हारे गांव या सूबे या जिले की धरती या धरती माता या पूरे हिंदुस्तान की धरती माता? इस तरह वे किसानों से यह प्रश्न बार बार किया करते थे। यानी कि जब वो बोलते ना, एक जाट किसान ने कहा कि bharat mata का मतलब धरती माता, वो कहते कि धरती माता कौन सी? तुम्हारे गांव की, तुम्हारे सूबे की, तुम्हारे जिले की, पूरे हिंदुस्तान की, तो बताओ ये धरती माता कौन सी है? तो ऐसा प्रश्न वो बार बार किया करते थे। फिर जाट इसका आंसर नहीं देता है, वो चाचा नेहरू पर भी छोड़ देता है कि आप बताइए कि कौन सी धरती माता, गांव की है, जिले की है, सूबे की या पूरे हिंदुस्तान की माता है। फिर अंत में जवाहरलाल नेहरू जी कहते हैं कि ये bharat mata की जय है ना, ये पूरे हिंदुस्तान के लोगों की जय है, पूरे हिंदुस्तान की धरती माँ है, उसकी जयकारा जयकार लगाते हैं ये। तो समझ में आया, जब जलसे में जाते तो जब bharat mata की जय के नारे लगते तो वह प्रश्न बार बार किसानों से पूछते और एक दिन जवाब मिल जाता है हट्टे हट्टे किसान से। थर्ड प्रश्न आपके सामने है, दुनिया के बारे में किसानों को बताना नेहरू जी के लिए क्यों आसान था? यानी दुनिया के बारे में, संसार के बारे में, याद है मिस्र, चीन, याद है क्या? अबिसीनिया के बारे में बताना बहुत मुश्किल था, लेकिन आसान नहीं था, लेकिन मुश्किल भी नहीं था। तो उनके लिए आसान क्यों हो गया संसार की दुनिया के बारे में बताना? सोचो एक बार, फिर जल्दी से मुझे इसका आंसर बताने की कोशिश करो कि कैसे आसान था दुनिया के बारे में बताना।
कुछ सेकंड्स हैं आपके पास बच्चों। देखो, यदि हमें एक एक प्रश्न को हल करना है तो हमें मूल पाठ अच्छे से याद होना चाहिए। तो इससे पहले वाला जो वीडियो जो bharat mata मैंने पाठ के सारांश के साथ में पढ़ाया था, तो उसे एक बार अच्छे से जैसे मैंने पढ़ाया उसे वैसे पढ़ के देखो, जो का तू याद हो जाए, क्योंकि मैं एक शब्द को दो दो तीन तीन बार रिपीट किया है। तो दुनिया के बारे में किसानों को बताना नेहरू जी को के लिए क्यों आसान था? उन्होंने कहा कि दुनिया के बारे में बताना आसान तो नहीं था, लेकिन मेरे लिए मुश्किल भी नहीं था। क्यों? क्योंकि लोग बड़े बड़े पुरानों महाकाव्यों काव्यों से क्या थे, परिचित थे। कभी कभी कुछ लोग ऐसे मिल जाते थे जो भारत को स्वतंत्र कराने में बड़े बड़े दावे, बड़े बड़े युद्ध लड़े थे, इसलिए वो दुनिया को समझने में, अर्थात मेरे जो बोल थे उनको समझने में उनको ज़्यादा दिक्कत नहीं आती थी। तो देख लीजिए एक बार, नेहरू जी अपने भाषणों में किसानों को दुनिया के बारे में बताते रहते। दुनिया के बारे में उन्हें जानकारी देना आसान नहीं था, वैसा मुश्किल भी नहीं था। यानी कि आसान नहीं था, वैसे मुश्किल भी नहीं था। इसके कुछ निम्नलिखित कारण। इन्होंने कहा कि दुनिया के बारे में जब मैं इन किसानों को बताता हूं तो आसान तो नहीं था, लेकिन वैसे यह मुश्किल भी नहीं था। जैसे किन कारण कौन कौन से? हमारे पुराने महाकाव्यों, पुराणों की कथा कहानियों से किसान पहले से परिचित हैं। जो बड़े बड़े पुराण महाकाव्य लिखे गए थे उनसे पहले से ही किसान क्या थे, परिचित थे। अनेक लोगों ने बड़े बड़े तीर्थों की यात्रा कर रखी थी जो हिंदुस्तान के चारों कोनों पर है। यानी कि बहुत सारे लोग ऐसे थे जो हिंदुस्तान के कोनों कोनों में जाकर के बड़े बड़े तीर्थों की भी क्या कर चुके थे, यात्रा कर चुके थे। यानी कि पहला तो क्या था कि वो पुराणों और महाकाव्यों को से परिचित थे। दूसरा क्या था, वो बड़े बड़े तीर्थों की यात्रा कर चुके थे कोने कोने में जाकर के। तीसरा क्या है, या कुछ सिपाही ऐसे मिल जाते थे, या कुछ सिपाही मिल जा कुछ या कुछ सिपाही ऐसे मिल जाते थे, ऐसे मिल जाते जिन्होंने पिछली बड़ी जंग में या धावों के सिलसिले में विदेशों में नौकरियां की थी। यानी कुछ सिपाही हमें ऐसे मिल जाते जो बड़ी बड़ी जंगों में दावे बोलते समय वहाँ की नौकरियां उन्होंने की थी। सन 1930 के बाद जो आर्थिक मंदी हुई थी उसकी वजह से दूसरे मुल्कों या दुनिया के बारे में मेरे हवाले उनकी समझ में आ जाते थे। यानी कि 1930 के बाद जो आर्थिक मंदी पड़ी तो उसकी वजह से जब मैं दूसरे मुल्कों के बारे में, दुनिया के बारे में, देश के विदेश के बारे में जब मैं बताता तो मेरे हवाले यानी मेरे बोल थे वो उनको अच्छे समझ में आ जाते थे। इसलिए मुझे दुनिया के बारे में बताना एक आसान कार्य हो गया था। वैसे आसान तो नहीं था लेकिन मेरे लिए मुश्किल भी नहीं था। क्यों? क्योंकि लोग यहाँ के जो किसान थे महापुराणों और महाकाव्यों और पुराणों से परिचित थे। दूसरा, बड़े बड़ी जंगों में, दावे में वो भागीदारी निभाई उन्होंने, तो जगह जगह जाकर नौकरियां भी की।
तीसरा सबसे महत्वपूर्ण बात, 1930 के बाद जो आर्थिक मंदी हुई, जिसकी वजह से दूसरों के मुल्कों और दुनिया के बारे में बताना, मेरे मुँह के जो बातें थी वो उनको अच्छे अच्छे समझ में आ जाती थी। नेक्स्ट पर्सन है, किसान सामान्यतः bharat mata का क्या अर्थ लेते थे? याद है कि अभी अभी बताया था मैंने bharat mata का अर्थ क्या लेते हैं सामान्यतः, तो बताइए जल्दी से क्या होगा इसका आंसर। यानी bharat mata का सामान्यतः किसान क्या अर्थ रखते थे, बताइए सही ढंग से क्या हो सकता है इसका आंसर। जब नेहरू जी जलसे में जाते तो लोग bharat mata की जय बोलते थे, तो नेहरू जी बार बार प्रश्न यही करते थे कि bharat mata की जय, bharat mata का मतलब, bharat mata से क्या मतलब है? तो मैंने कहा ना कट्टे कट्टे जाट ने बताया था bharat mata का मतलब क्या है, धरती माता। तो सामान्यतः क्या अर्थ लेते वो? धरती माता, पूरे हिंदुस्तान, पूरे भारत की धरती माता। किसान सामान्यतः bharat mata का अर्थ धरती माता से, अर्थात पूरे हिंदुस्तान की धरती माता से लेते थे। कहने का तात्पर्य क्या है कि कोई एक गांव, एक सूबे, एक देश, एक जिले की नहीं है, पूरे हिंदुस्तान की, पूरे देश की, हमारे भारत देश की धरती माता से वो लेते थे। नेक्स्ट फाइव, पांचवा प्रश्न है, जल्दी से बताइए आंसर क्या होगा। bharat mata के प्रति नेहरू जी की क्या अवधारणा थी? यानी bharat mata के प्रति नेहरू जी की क्या अवधारणा थी? तो जल्दी से बताइए क्या होगा इसका आंसर। सोचो बेटा और जल्दी से कोशिश करो बताने की, आपको आंसर आता भी है तो सोचो क्या होगा इसका आंसर, क्या अवधारणा थी। याद है आपको मैंने बताया था कि bharat mata की मतलब क्या, bharat mata की जय का मतलब यहाँ जितने लोग रहते हैं पूरे हिंदुस्तान में, उन पूरे लोगों की क्या है, उन करोड़ करोड़ लोगों की क्या है, जय है। तब बोलते थे वो bharat mata की जय। तो bharat mata की अवधारणा किससे संबंधित है? भारत के लोगों की जय से संबंध था। bharat mata के प्रति नेहरू जी की अवधारणा यह थी कि हिंदुस्तान वह सब कुछ है जिसे उन्होंने समझ रखा था। यानी कि इसकी अवधारणा क्या, नेहरू जी की अवधारणा वह थी जिसने उन्होंने समझ रखा था, लेकिन कहीं उससे अधिक था, लेकिन वह इससे भी बहुत ज्यादा है। हिंदुस्तान की नदी, पहाड़, जंगल, खेत जो हमें क्या देते हैं, अन्न यानी अनाज देते हैं। अन्न, अन्न का अर्थ याद आ गया क्या आप लोगों को? एक शब्द होता है मिष्टान, कभी आप इसे इस प्रकार से लिखते हो मिष्ठान, कभी आप लोग इस प्रकार से लिखते हो मिष्टान, कभी आप लोग इस प्रकार से लिखते हो मिष्टा, मिष्ठान, ऐसे। तो आपसे पूछे ना शुद्ध कौन सा है बच्चों, तो बताइए जल्दी से शुद्ध कौन सा है, हो सकता है इसमें से सही। तो ध्यान रखना क्या होता है मिष्टान। तो आप समझो इसको, अन्न को। देखो इसमें संधि कौन सी है, दीर्घ स्वर संधि है। मिष्ट धन अन्न, अन्न यानी मिष्ट यानी मीठा और अन्न यानी क्या होता है अनाज, यानी कि मीठा है जो अनाज, या मीठे अनाज की दुकानों पर लिखा होता है ना मिष्टान। तो मिष्ठा ठे ठठेरा मत कर देना, टे टमाटर करना है बच्चों, तो क्या हो जाएगा मिष्ट धन अन्न। तो यही बात तो नेहरू जी बता रहे हैं कि उनकी अवधारणा थी bharat mata के प्रति कि हिंदुस्तान वह सब कुछ है जिसे उन्होंने समझ रखा था, जिन्होंने मैंने समझ रखा, यानी जवाहरलाल नेहरू जी जैसे मैंने समझ रखा था, यानी लेकिन वह इससे भी बहुत ज़्यादा है, जितना मैं समझ रखा था bharat mata के बारे में उससे भी बहुत ज़्यादा है। जैसे हिंदुस्तान की नदी, पहाड़, जंगल और खेत जो हमें क्या देते हैं, अन्न देते हैं, अनाज देते हैं हमारे पेट भरने के लिए, ये सब भी हमें अजीज है, ये सब भी हमें प्रिय है, अर्थात इन सभी से हम बहुत ही ज़्यादा स्नेह करते हैं। हिंदुस्तान के वे सभी लोग जो सारे देश में फैले हुए हैं। bharat mata दरअसल यानी कि वास्तव में, दरअसल का अर्थ क्या हो जाएगा, असल में या वास्तव में यही करोड़ लोग हैं और bharat mata के जैसे मतलब वह इन लोगों की जय का है। कहने का तात्पर्य क्या, जब भी मैं जहां भी जलसे में जाता तो bharat mata की जय नारे से मेरी, मेरा स्वागत होता जोर शोर से, तो मैं पूछ भी लेता था। लेकिन अब मैंने जाना कि bharat mata क्या है, वहाँ पर रहने वाले पूरी दुनिया में, पूरे संसार में जितने लोग होते हैं हिंदुस्तान में, उन सभी के लोगों की जय बोलना, यानी कि हम, मैं कह सकता हूँ कि मेरे हिंदुस्तान में जितने व्यक्ति रहते हैं, जितने लोग रहते हैं, उन सभी की, उन लोगों की जैसे यह मतलब है। यानी जितना मैं जानता था इस bharat mata के प्रति, उससे बहुत ही ज़्यादा है। जो नदी, पहाड़, जंगल है, खेत है, जो हमें अन्न देते हैं। और दूसरी सबसे बड़ी बात क्या है कि bharat mata असल में भारत धरती माता नहीं, उस पर रहने वाले लोगों से उनका मतलब था, यानी कि अवधारणा उनकी वहाँ तक थी कि bharat mata की जय का मतलब वहाँ रहने वाले सभी लोगों की जय। तो उम्मीद करता हूँ ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट सिक्स नंबर प्रश्न है, छः नंबर का, आज़ादी से पूर्व किसानों को किन समस्याओं का सामना करना पड़ता था? यानी कि आज़ादी की, यानी कि याद है क्या आप लोगों को जवाहरलाल नेहरू जी ने कहा था कि जहां भी मैं जाता तो किसानों की बहुत सारी समस्याएं होती, लेकिन वो सब समस्याएं ना सारी की सारी वो एक जैसी दिखाई देती थी, एक जैसी पड़ती थी। यकसा, याद है क्या, एक समान? तो बताइए जल्दी से। देखो आप लोगों से इसका तो आंसर आप मुझे बताइए। जैसे ये है, ये है ना सिक्स है, आप इस, आपको हिंदी में इससे लिखवाएं तो कैसे लिखते हो आप लोग?
ऐसे तो लिखते हो, तो ध्यान रखना हिंदी में ये क्या है, गलत है, संस्कृत का शब्द है। हिंदी में कैसे लिखते हैं, इस प्रकार से छः लिखते हैं, ध्यान रखना। यदि अब ऐसा कह दो कि सर हमने तो ऐसा लिखा है, तो ध्यान रखना ये गलत है, हिंदी में ये सही है। ऐसे ही मैं कहूँ आपसे तो इसको लिख के दिखाना मुझे, कमेंट बॉक्स में इसको आंसर लिख के दिखाना कि 53 है, इसको हिंदी में कैसे लिखते हैं, बता देना इसका आंसर मुझे। यदि मैं ये यहाँ तक कह सकता हूँ कि एक से लेके सौ तक जितनी भी गिनतियाँ होती है ना, एक दो इस प्रकार से लिखते हैं ना मैं ऐसे, तो आप ऐसे लिखोगे ना, कम से कम दोस्तों मैं कह रहा हूँ कम से कम दस गलतियाँ करोगे। लिख के देख लेना और कमेंट बॉक्स में मुझे लिख करके बता देना इसको तो कैसे लिखते हैं। सौ तो आप नहीं लिख पाएंगे कमेंट बॉक्स में, तो एक ही लिख देना। तो बताइए आज़ादी से पहले किसानों को किन समस्याओं का सामना करना पड़ता था, तो बताइए जल्दी से क्या होगा आंसर, फटाफट बताइए क्या हो सकता है इसका आंसर। आज़ादी से पूर्व किसानों को निम्नलिखित समस्याओं का सामना करना पड़ता था, लेकिन सभी किसानों की एक सी, यानी कि शब्द आया था याद है, यकसा, एक सी ही समस्या रहती थी, और वो यह थी गरीबों, कर्जदारों, पूंजीपतियों के शिकंजे, जमींदार, महाजन, कड़े लगान और सूद, पुलिस के जुल्म, और ये सभी बातें गुथी हुई थी। इस बोझ के साथ विदेशी सरकार ने हम पर लाद रखा था। कहने का तात्पर्य क्या है कि ये जो कौन-कौन सी समस्या थी, ये समस्या थी गरीबों, कर्जदारों, पूंजीपतियों के शिकंजे, जमींदार, महाजन, कड़े लगान और सूद, पुलिस के जुल्म, ये सभी बातें गुथी हुई थी, यानी ये सभी बातें थी जो हमें तड़पाती थी, जो हमारे ऊपर ये समस्याएं थी, किससे पूर्व, आज़ादी से पहले की। और ये सब कौन लाद रखा था, विदेशी, विदेशी सरकार हम पर क्या डाल रखी थी, बोझ डाल रखी थी। याद है एक शब्द आया था जुज, जिसका सामान्य अर्थ क्या होता है, बोझ। एक सी मतलब एक समान, यानी कि यक्षा, ठीक है। तो ध्यान रखना कौन कौन समस्याएं थी, यही थी, यानी शोषित वर्ग हम कह सकते हैं, यानी कि शोषक जो वर्ग है वो शोषितों का क्या करते थे, शोषण करते थे, और शोषण कर करके अपनी खुशियां ये स्वीकार करते थे। और वे कौन थे, विदेशी सरकार थी जो हमारे ऊपर बिना वजह ही लाद रखा था, ठीक है। अब देखिए एक आता है आपके आपके अभ्यास प्रश्नों के अंत में दिया हुआ है भाषा की बात। तो कुछ कुछ तो व्याकरण की बात होती है, कुछ कुछ यहाँ भाषा की बात दे दी जाती है, जिसमें पहला प्रश्न आता है नीचे दिए गए वाक्यों या शब्दों का पाठ के संदर्भ में अर्थ लिखना। यानी कुछ शब्द ऐसे दिए हुए हैं जिसे हम कहते हैं ना शब्द छवि या शब्दार्थ, याद है क्या, उन शब्दार्थों के बारे में तुम्हें बताना है। तो कौन कौन से शब्द हैं, दक्षिण, पश्चिम, यक्षा, एकजुज या डड्ढे। तो बताइए जल्दी से क्या होगा इसका आंसर, जल्दी से बताओ क्या हो सकता है आंसर। इसका अर्थ बताइए, दक्षिण का अर्थ क्या होता है, पश्चिम का अर्थ क्या होता है, यक्षा का अर्थ क्या होता है, एकजुज का अर्थ क्या होता है, डड्ढे का अर्थ क्या होता है, बताइए जल्दी से क्या होता है।
यदि आप लोगों को शब्द, यदि जब मैंने आ, पार्ट फर्स्ट पढ़ाया था जवाहरलाल नेहरू जी के जीवन परिचय का, और जिसमें Bharat mata का सारांश मैंने पढ़ाया था, उसमें सभी शब्दार्थों के बारे में बताया था। तो आ गया ना, अब पूछा जो का त्यों आ गया कि नीचे दिए गए वाक्यों या शब्दों का पाठ के संदर्भ में अर्थ है, पाठ में इनका क्या अर्थ है। याद है क्या? दक्षिण का अर्थ मैंने पश्चिम बताया था, पश्चिम का अर्थ मैंने पश्चिम बताया था, यक्सा एक समान बताया था, डड्डे, इस प्रकार से याद है क्या? कुछ याद नहीं है तो देख लो बेटा। दक्षिण यानी भारत देश का दक्षिणी भाग या दक्षिण भाग यानी दक्षिण प्रांत भी कह सकते हैं, या ठीक है, यानी भारत देश दक्षिण भाग यानी केरल, तमिलनाडु वाला जो भाग होता है उसे दक्षिण भाग कहा जाता है। पश्चिम यानी भारत देश का पश्चिम प्रांत या पश्चिम भाग, गुजरात वाला हिस्सा जो आपको पता हो तो। तो दक्षिण क्या हो गया? दक्षिण भाग। पश्चिम क्या हो गया? पश्चिम भाग भारत देश का। यक्सा, यक्सा का अर्थ क्या होता है बच्चों? एक समान। क्या होता है? एक समान। एक जुज, एक जुज होता है एक खंड या भाग या अंश। एक जुज एक खंड या भाग या अंश। और ढड्डे, ढड्डे का अर्थ होता है बोझ। अभी बताया था मैं जुज, जुज का अर्थ गलती से जुज बता दिया भोज का, वो डड्डे का अर्थ था, यानी कि विदेशी सरकार ने हम पर एक बोझ डाल रखा था, वो क्या था? डड्डे था। एक जुज तो क्या होता है? एक खंड या भाग या अंश होता है। तो याद हो गया, दक्षिण भारत देश का दक्षिणी भाग, पश्चिम भारत देश का पश्चिमी भाग, यक्षा एक समान, एक जुज एक खंड एक भाग या एक अंश, और ढड्ढे का अर्थ क्या होता है? बोझ होता है। बोझ होता है ना, बोझ, इस प्रकार से। बोझ क्या था यहाँ पर? बोझ क्या था बताया था अभी, शोषितों का शोषण किया जा रहा शोषक वर्ग के द्वारा, जमींदारों के द्वारा, महाजनों के द्वारा, पुलिस का जुल्म था, आ, बहुत सारे लगान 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 भरने पड़ते थे स्वतंत्रता से पहले, वो सभी हमारे ऊपर बहुत एक बोझ के रूप में एक लाद रखा था किसने? विदेशी सरकार ने। प्रश्न संख्या दो है, भाषा की बात से ही नीचे दिए गए संज्ञा शब्दों के विशेषण रूप लिखना है, यानी कि संज्ञा शब्दों का क्या लिखना है? विशेषण। याद है क्या संज्ञा क्या होती है? संज्ञा किसी व्यक्ति, याद हो तो आप लोगों को परिभाषा, किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान तथा भाव का बोध कराने वाले शब्दों को क्या कहा जाता है? संज्ञा कहा जाता है। और विशेषण किसे कहते हैं? संज्ञा, सर्वनाम, शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्दों को क्या कहा जाता है? विशेषण कहा जाता है। याद है? तो संज्ञा भी तीन प्रकार की होती है, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा। इतना नहीं समझो तो बस इतना ध्यान रखना, किसी भी व्यक्ति का नाम जैसे राम, श्याम, सोहन, मोहन, नीना, मीना, सीना, टीना, इस प्रकार के नाम, कोई भी कोई एक नाम है तो व्यक्ति। वस्तु का नाम जैसे कलम, बोर्ड, डिजिटल बोर्ड हो गया, मोबाइल, ये क्या है? वस्तु है, पुस्तक, ठीक है। तो ये सब क्या है? वस्तु। स्थान, जैसे बात करूं मैं उत्तर प्रदेश, राजस्थान, दिल्ली, गुड़गांव, ये क्या है? एक स्थान। जयपुर एक स्थान विशेष का नाम है। भाव, ईर्ष्या, मित्रता, प्रेम, ये मित्रता कैसे करते हो? भाव आएगा जब भी तो मित्रता मन में आए, जब जिसको मित्र बना लेते हो नहीं, आप भाव आता है, अरे वाह कितना सुंदर है, क्या मुझसे दोस्ती करोगे? मित्र बनाते हो ना, जब भाव जगता है तभी तो करते हो। ईर्ष्या, छी कहते हो ना, मतलब कैसे ईर्ष्या कब? जब भाव जगता है। राग, प्रेम, तो किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव का नाम क्या कहलाता है? संज्ञा कहलाता है। अब संज्ञा शब्दों के विशेषण रूप लिखना है। कुछ संज्ञा शब्द हैं जैसे आजादी संज्ञा शब्द है, उसका विशेषण रूप लिखना है। चमक, हिंदुस्तान, विदेश, सरकार, यात्रा, पुराण और भारत का इनका विशेषण रूप बनाना है। तो बताओ आजादी से विशेषण क्या बनेगा? आजाद बन जाएगा। चमक से क्या हो जाएगा? ईला प्रत्यय जोड़ दो, चमकीला हो जाएगा। बोलो होगा नहीं होगा? चमकीला। हिंदुस्तान में ई प्रत्यय जोड़ दो तो क्या हो जाएगा? हिंदुस्तानी हो जाएगा। विदेश में ई प्रत्यय जोड़ दो, विदेशी हो जाएगा। सरकार में ई प्रत्यय जोड़ दो, सरकारी हो जाएगा। यात्रा में ई प्रत्यय जोड़ दो, यात्री हो जाएगा। ऐसे ही पुराण शब्द में यदि मैं इक प्रत्यय जोड़ूं तो क्या हो जाएगा बच्चों? पौराणिक हो जाएगा। और भारत में ई प्रत्यय जोड़ूंगा तो क्या हो जाएगा बच्चों? भारतीय हो जाएगा। बस ये आप लोगों को ध्यान में रखना है और कुछ ज्यादा ध्यान में रखना ही नहीं है आप लोगों को। मतलब प्रत्यय जोड़ना है और विशेषण बना देना है। बोलो कोई दिक्कत है तो बताओ मुझे, नहीं होगा। देखो संज्ञा और विशेषण, आजादी से क्या बन गया? आजाद बन गया। चमक से क्या बन गया? चमकीला बन गया। हिंदुस्तान से क्या बन गया? हिंदुस्तानी बन गया। और विदेश से क्या बन गया? विदेशी बन गया। बोलो यही बताया मैंने। यहाँ से ई प्रत्यय हटा दिया तो आजाद बन गया। चमक में ईला प्रत्यय जोड़ दिया तो क्या बन गया? चमकीला बन गया। हिंदुस्तानी में ई, हिंदुस्तान में ई प्रत्यय जोड़ा तो हिंदुस्तानी बन गया। ऐसे विदेश में ई प्रत्यय जोड़ा तो विदेशी बन गया। तो ये सब क्या बन रहे हैं? विशेषण बन रहे हैं। वैसे ही सरकार में ई प्रत्यय जोड़ूंगा तो क्या हो जाएगा? सरकारी हो जाएगा। ऐसे ही यात्रा में ई प्रत्यय जोड़ूंगा तो यात्री हो जाएगा। ऐसे ही पुराण में इक प्रत्यय जोड़ूंगा तो क्या हो जाएगा? पौराणिक हो जाएगा।
और भारत में ई प्रत्यय जोड़ूंगा तो क्या हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, भारतीय हो जाएगा। तो संज्ञा शब्द से विशेषण बनाने का तरीका क्या होता है, यानी कि जो भी शब्द होता है आप लोगों को पता है, शब्द के अंत में जो भी जुड़ता है वो क्या होता है, प्रत्यय होता है। और पहले जो जुड़ता है वो क्या होता है बेटा, उपसर्ग होता है। और ये क्या होता है, मूल शब्द होता है। क्या होता है, मूल शब्द होता है। इस प्रकार से हम प्रत्यय जोड़ करके विशेषण। एक बात और ध्यान रखना, कोई भी संज्ञा शब्द है उसके, यानी कोई भी शब्द, सॉरी, कोई भी शब्द है उसके बाद कोई भी संज्ञा शब्द जोड़ के देख लो, यदि विशेषता बताए तो वह विशेषण बन जाएगा और विशेषता नहीं बताए तो वह विशेषण नहीं कहलाएगा, फिर वह भाववाचक संज्ञा कहलाएगा। ठीक है, जैसे मैं बात करूं, मैं आपसे पूछूं ईमानदार, और एक शब्द दे दिया मैंने ईमानदारी, तो इसके बाद कोई भी संज्ञा शब्द रख के देख लो, ईमानदार मनुष्य और ईमानदारी मनुष्य, तो कौन सा शुद्ध है, ईमानदार मनुष्य। तो ईमानदार शब्द हो गया, ईमानदारी क्या हो गया, एक भाववाचक संज्ञा हो गई। तो समझ में आया आप लोगों को? देखो बच्चों, समझ में तब आएगा जब आप लोग अच्छे से पढ़ोगे। मैं एक एक शब्द को दो दो तीन तीन बार इसलिए रिपीट करता हूं कि आप लोगों को याद हो जाए बेटा। सौ प्रतिशत याद होगा जब भी तो हमें सौ प्रतिशत नंबर प्राप्त होंगे। आप ज़्यादा नहीं, जैसा समझा रहा हूं वैसा तो लिख ही सकते हैं। तो ये था बच्चों जवाहरलाल नेहरू जी द्वारा रचित Bharat mata, जो हिंदुस्तान की कहानी का पांचवा अध्याय दिया हुआ है, उससे संबंधित अभ्यास प्रश्न हम लोगों ने देख लिए। तो उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। इसी प्रकार से हमारे सेशन से जुड़े रहिएगा। धन्यवाद, थैंक यू सो मच।